पहला क्वेश्चन है वो क्या है कि finding the derivative of x square minus का two eight x equal to ten. अब देखिएगा कि हमने क्या सीखा था कि जो प्रीवियस क्लास थी उसमें हमने क्या देखे थे, दो तीन तो मेथड देखे थे कि डेरिवेटिव कैसे फाइंड आउट करते हैं, ठीक है, पावर का डेरिवेटिव कैसे निकालते हैं ये भी हमने सीखा था। तो मैं आपको वो सारा मेथड आपको रिकेप करा देता हूँ। जैसे कि हमारे पास पहला जो मेथड आया था, यदि आपको कोई पॉइंट दिया हुआ हो, यानी कि आपको जनरल पूछे तो कैसे डेरिवेटिव करोगे किसी भी पॉइंट पे, तो एफ ऑफ डैश का जो फॉर्मूला होता था वो अपने पास क्या होता था, limit h tending to zero होता था, एफ ऑफ क्या है कि x प्लस का h माइनस का एफ ऑफ एक्स अपॉन में क्या होता था, h होता था। एक तो ये हमने उन्हें फॉर्मूला देखा था। एक क्या फॉर्मूला देख लिया था हमने, किसी भी पॉइंट के ऊपर पर्टिकुलर यदि पॉइंट पे पूछता है वो है ए अपना, तो यहाँ पे देखिएगा कि लिमिट क्या होने वाली है, एच टेंडिंग टू जीरो है और एफ ऑफ यहाँ पे एक्स की जगह अपने पास देखिएगा कि ए आ जाएगा और एच और माइनस का एफ ऑफ ए अपॉन में क्या आ जाएगा, एच आ जाएगा, ठीक है। और हमने क्या देखा था, कुछ फॉर्मूलेस भी देखे थे, जैसे कि हमारे पास देखिएगा कि क्या आया था, एफ ऑफ एक्स है जिसके ऊपर पावर क्या है, एक्स एन है, ठीक है। यदि ये वाला फॉर्मूला था, इसका डेरिवेटिव क्या होता है, एफ ऑफ एक्स एन, यहाँ पे जो पावर है वो आगे आ जाती है और एक्स की पावर क्या हो जाती है, एन माइनस का वन हो जाती है। ये हमने क्या किया था लास्ट लेक्चर में, ये सब हमने देखे थे। और यहाँ पे इसको बोलते हैं फर्स्ट प्रिंसिपल ऑफ डेरिवेटिव, यानी कि इन सब ये जो फॉर्मूले हैं उनको हम ये भी बोलते हैं, ठीक है। या इनमें हमारे पास ऐसे क्वेश्चन आएंगे जहाँ पे हमें ये बोलेगा कि by the first principle of derivative से यूज़ करो ऐसे, ठीक है। और एक मेथड होता है जिनमें हम डायरेक्ट अप्लाई करते हैं, जैसे कि मल्टीप्लिकेशन में है, यदि दो अपने पास फंक्शन है जो कि मल्टीप्लिकेशन में है, डिवाइड में है और एडिशन में है, सब्ट्रैक्शन में है, तो उनको कैसे करते हैं, ये बातें। तो ये हमने लास्ट टाइम हमने ये सब कुछ सीख लिया था। अब हम करते हैं अपने पास जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसको सोल्व। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि यहाँ पे क्या है। अब देखिएगा कि फर्स्ट क्वेश्चन में ये तो बोला नहीं है कि आप फर्स्ट प्रिंसिपल से करो इसको, हम डायरेक्ट करेंगे, ठीक है। तो अपने पास देखिएगा कि फंक्शन तो क्या है कि यहाँ पे सॉल्यूशन, सॉल्यूशन देखिएगा कि यहाँ पे क्या है कि अपने पास जो फंक्शन है वो एफ ऑफ एक्स है वो कितना है, यहाँ पे फंक्शन, यहाँ पे देखिएगा कि फंक्शन क्या है अपना, f of x equal to x square minus का टू है। और अपने को देखिएगा कि कहाँ पे पर्टिकुलर पॉइंट दिया हुआ है कि एक्स इक्वल टू टेन पे, एक्स इक्वल टू टेन अपने को एक पर्टिकुलर पॉइंट दिया हुआ है। तो हमें देखिएगा कि हम कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, एफ ऑफ डैश वाला, है ना, कि बेसिक डेफिनेशन यूज करेंगे हम अपने पास डेरिवेटिव की, भाई बेसिक डेफिनेशन से। तो यहाँ पे देखिएगा बेसिकली एफ ऑफ डैश है और यहाँ पे F of dash a और यहाँ से क्या आएगा limit h tending to zero और यहाँ पे क्या है एफ ऑफ ए प्लस का एच माइनस का एफ ऑफ ए अपॉन में एच। यहाँ पे देखिएगा कि अब की बार क्या करना है, यहाँ पे पॉइंट देखिएगा कि टेन दिया हुआ है एक्स बराबर, तो एफ ऑफ डैश की ए यानी कि ए इक्वल टू कितना है टेन, और यहाँ से क्या आएगा limit h tending to zero है और यहाँ से क्या है एफ ऑफ टेन प्लस का एच है और माइनस का क्या है एफ ऑफ टेन है और नीचे क्या है एच है। यहाँ तक क्लियर है आपको बात है। अब देखिएगा कि जो अपने को गवर्नमेंट ने जो फंक्शन दिया है वो क्या है एक्स स्क्वायर माइनस का टेन है वो दिया हुआ है, तो यहाँ से क्या करेंगे कि यहाँ पे करेंगे एक्स प्लस, पहले तो लिमिट रखेंगे ना यहाँ पे, यहाँ से क्या आएगा limit h tending to zero है, ठीक है, और यहाँ से देखिए फंक्शन में क्या वैल्यू रखेंगे टेन प्लस का एच का होल स्क्वायर है और माइनस का टू, माइनस तो यहाँ पे है ही है, और यहाँ पे एक्स की जगह क्या रखेंगे टेन का होल स्क्वायर माइनस का टू और अपॉन में एच, ये है। यहाँ तक क्लियर है। अब देखिएगा कि क्या करने वाले हैं, limit h tending to zero और यहाँ पे इसके होल स्क्वायर को ओपन कर लो आप। जैसे आप होल स्क्वायर को ओपन करोगे तो यहाँ से क्या निकल के आएगा, यहाँ पे आएगा टेन का होल स्क्वायर प्लस एच का होल स्क्वायर और यहाँ पे क्या आएगा ट्वेंटी एच आएगा और यहाँ पे क्या आएगा टू, और आगे देखिएगा कि ये कितना बचेगा, ये आएगा माइनस का हंड्रेड का होल स्क्वायर प्लस का टू और यहाँ से देखिएगा कि नीचे क्या आएगा एच। अब देखने लायक बातें होंगी कि यहाँ से देखिएगा कि कौन-कौन अपनी देखिए सुसाइड करने वाले हैं, यहाँ पे टू सुसाइड करेगा और यहाँ पे देखिए मा-, ये टेन और ये स्क्वायर सुसाइड कर लेगा। अब जैसे ये सुसाइड करेंगे तो यहाँ से देखिएगा कि यहाँ पे देखिएगा कि क्या है अपने पास f of, f of dash यहाँ पे टेन है और यहाँ पे लिमिट है और एच टेंडिंग टू ज़ीरो है और क्या बचा है अंदर, देखिएगा अंदर क्या बचा अपने पास, तो यहाँ पे एच स्क्वायर बचा, ट्वेंटी एच बचा है और ये सब कुछ कैंसिल आउट है। तो यहाँ से देखिएगा कि क्या बचा, एच स्क्वायर बचा है प्लस का ट्वेंटी एच बचा है और यहाँ से क्या आएगा एच, ऊपर से एच स्क्वायर कॉमन ले लीजिएगा आप, तो लिमिट जैसे आप कॉमन लोगे तो क्या आएगा limit h tending to zero, यहाँ से एच कॉमन लो, यहाँ से एच प्लस का ट्वेंटी अपॉन में एच है और यहाँ से देखिएगा लिमिट जैसे एच से एच गया जीरो पुट करोगे और ये ट्वेंटी आया। तो यहाँ से देखिएगा कि एफ ऑफ डैश टेन की वैल्यू कितनी आई है अपने पास, ट्वेंटी आई है भाई। ये अपने पास देखिएगा कि आंसर हुआ कि f of dash, f of dash ten equal to ये कितना आया ट्वेंटी और ये अपने पास आंसर है।